हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम गर्दन में होने वाले दर्द के संपूर्ण इलाज के बारे में डिस्कस करेंगे। गर्दन में दर्द होना एक कॉमन प्रॉब्लम होती है जिसे मेडिकल टर्म में सर्वाइकलजिया के नाम से जाना जाता है, जो मुख्य रूप से सौ लोगों में से बीस लोगों में देखने को मिलती है।
है।
सो आज की इस वीडियो में हम गर्दन में होने वाले दर्द के संपूर्ण इंट्रोडक्शन से लेकर उसके ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि गर्दन में दर्द किन किन कारणों की वजह से हो रहा है, अगर किसी व्यक्ति के गर्दन में दर्द हो रहा है तो उसमें क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलती है और मेनली इसके ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर कोई व्यक्ति गर्दन में दर्द हो रहा है और वह डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर उन्हें कौन कौन सी मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, उन मेडिसिन के पॉपुलर ब्रांड नेम के साथ साथ वो मेडिसिन मेडिकल स्टोर पर किस नाम से मिलती है, उसमें क्या कंटेंट पाया जाता है और मेनली इसके डोज और साइड इफेक्ट के बारे में आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सो वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाली है आप सभी के लिए जो मेडिकल स्टूडेंट है, गांव में प्रैक्टिस करते हैं या फिर जो आर एम पी डॉक्टर है उन सभी के लिए। सो आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले अपन देखते हैं what is a neck pain, यानी कि गर्दन में दर्द क्या होता है। उसका जनरल इंट्रोडक्शन हम हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों भाषा में आसान शब्दों में हम समझने वाले हैं। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। neck pain एक कॉमन प्रॉब्लम होती है जिसमें व्यक्ति की गर्दन में लगातार दर्द बना रहता है। जो व्यक्ति की गर्दन होती है, आप इमेज में देख सकते हो, neck pain की कंडीशन में इसमें बहुत ज़्यादा दर्द लगातार बना रहता है। गर्दन को मेडिकल टर्म में सर्वाइकल स्पाइना के नाम से भी जाना जाता है। गर्दन में दर्द एक अबनॉर्मल कंडीशन होती है जिसे मेडिकल टर्म में सर्वाइकलजिया के नाम से भी जाना जाता है। सर्वाइकलजिया की कंडीशन में आमतौर पर जो दर्द होता है वो सेपरेट होता है, यानी कि अगर किसी व्यक्ति के गर्दन में दर्द हो रहा है तो वह सेपरेट होकर आपके हेड में भी जा सकता है और कंधों तक आपके सेपरेट हो सकता है। सर्वाइकलजिया की कंडीशन में दर्द आमतौर पर गर्दन में महसूस होता है, लेकिन इसके साथ कुछ और सिम्टम्स होते हैं जो कि दिखाई दे सकते हैं, जैसे कि बर्निंग सेंसेशन, यानी कि गर्दन में जलन फील होना, साथ ही हेडेक यानी कि सिर दर्द होना और दर्द का कंधों की ओर सेपरेट होना। ये कुछ सिम्टम्स होते हैं जो कि neck pain के साथ आपको दिखाई दे सकते हैं। आप इमेज में देख सकते हो सर्वाइकलजिया की कंडीशन में जो नेक होती है, आप इमेज में देख सकते हो, उसमें पेन देखने को मिल सकता है। ये हमारी सर्वाइकल वर्टिब्राज होती है जिनमें व्यक्ति की गर्दन जिसे कहते हैं उसमें पेन देखने को मिलता है, जो कि सेपरेट होकर आपके जो कंधे की मसल्स होती है उसमें सेपरेट हो सकता है, उसमें भी दर्द या फिर बर्निंग सेंसेशन जैसी कंडीशन डेवलप हो सकती है। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे अपन डिस्कस करते हैं कोजेज ऑफ सर्वाइकलजिया, यानी कि गर्दन में दर्द होने के क्या क्या कारण होते हैं। उन कारणों को हम एक एक करके डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सो वैसे तो देखा जाए तो सर्वाइकलजिया के बहुत सारे कारण होते हैं, सौ से भी ज़्यादा ऐसे कोजेज होते हैं जिनकी वजह से यह कंडीशन डेवलप हो सकती है, लेकिन जो मेन मेन कोज होते हैं उनके बारे में ही आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारा कोज होता है वो होता है एडवांस एज, यानी कि अगर किसी व्यक्ति की एज सिक्सटी प्लस हो गई है, यानी कि साठ वर्ष से ऊपर उसकी उम्र हो गई है, तो उस कंडीशन में जो बोन होते हैं उनमें कैल्शियम की कमी होने लग जाती है, जिसके कारण उनमें जो पेन होता है वो देखने को मिल सकता है। इसके अलावा स्पाइनल स्टेनोसिस, स्पाइनल स्टेनोसिस एक अबनॉर्मल कंडीशन होती है जिसमें जो स्पाइनल कॉर्ड होती है, जिसमें जो सर्वाइकल वर्टिब्राज होते हैं उनकी बीच की जगह जो होती है वो सिकुड़ जाती है, यानी कि नैरो हो जाती है। आप इमेज में देख सकते हो आप इमेज में देख सकते हो ये हमारी स्पाइनल कॉर्ड होती है और ऊपर वाले भाग की जो होती है ये सर्वाइकल वर्टिब्राज होती है। स्पाइनल स्टेनोसिस की कंडीशन में जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड होती है उनके जो बीच की जो सर्वाइकल वर्टिब्राज होती है उनके बीच की जो जगह होती है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, यानी कि नैरो हो जाती है, जिस कंडीशन में वहाँ पर इन्फ्लामेशन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं और जो नर्व्स होती है उनकी डैमेज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो जिस कंडीशन में भी जो neck pain होता है वो देखने को मिल सकता है। तीसरा जो हमारा कोज होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट कोज होता है, वो होता है ऑस्टियोआर्थराइटिस। जो ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन होती है उसमें जो बोन होती है यानी कि जो सर्वाइकल वर्टिब्राज होती है उनके बीच का जो कार्टिलेज होता है वो डैमेज हो जाता है। आप इमेज में देख सकते हो ये हमारी सर्वाइकल वर्टिब्राज होती है और इनके बीच में जो कार्टिलेज भरा होता है जो कि कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है और मसल मूवमेंट में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो अगर ये जो कार्टिलेज होता है वो डैमेज हो जाता है या फिर इसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है तो उस कंडीशन में भी नेक में जो पेन होता है वो पूरी नेक में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा हर्निएटेड डिस्क, आप इमेज में देख सकते हो जो डिस्क होती है हर्निएटेड डिस्क, वो एक अबनॉर्मल सिचुएशन होती है जिसमें जो सर्वाइकल वर्टिब्राज होती है उनके बीच की जो जगह होती है आप इमेज में देख सकते हो वो हर्निया के द्वारा हर्निया होकर बाहर की ओर निकल जाती है, जिसके कारण भी जो neck pain जैसी जो कंडीशन होती है वो अराइज हो सकती है। इसके अलावा भी कुछ कारण हो सकते हैं जैसे कि नर्व का पिंच हो जाना, यानी कि जो नर्व होती है जो स्पाइनल कॉर्ड को कवर करती है और जो सेंसेशन को ब्रेन की ओर सेपरेट करती है, सो उन नर्व्स में से भी अगर कोई नर्व पिंच हो जाती है तो उस कंडीशन में भी neck pain देखने को मिल सकता है। इसके अलावा फिजिकल स्ट्रेस यानी कि शारीरिक तनाव लेना, मेंटली रूप से कोई अगर व्यक्ति बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है या फिर स्ट्रेस से गुजर रहा है तो भी उसकी नेक में दर्द हो सकता है। इसके अलावा ट्रॉमा या इंजुरी, यानी कि कोई इंजरी हो जाती है, कोई एक्सीडेंट हो जाता है या फिर चोट लगने के कारण भी यह दर्द हो सकता है। इसके अलावा गर्दन में ट्यूमर का ग्रोथ हो जाना, मेनिंजाइटिस, जो हमारी मेनिंजियस लेयर होती है जो कि स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन के चारों ओर प्रेजेंट रहती है, उनमें अगर इन्फ्लामेशन हो जाता है जिसको मेडिकल टर्म में मेनिंजाइटिस कहते हैं, inflammation of the meningeal layer, तो उसके कारण भी नेक में पेन हो सकता है। इसके अलावा रूमेटिक अर्थराइटिस और अगर कैंसर डेवलप हो रहा है तो उसके कारण भी जो नेक होती है तो उसके कारण भी नेक में पेन देखने को मिल सकता है। आगे हम इनके सिम्टम्स के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे अपन डिस्कस करते हैं सिम्टम्स ऑफ the cervicalgia, यानी कि सर्वाइकलजिया की कंडीशन में कौन कौन से ऐसे सिम्टम्स होते हैं जो व्यक्ति के अंदर देखने को मिल सकते हैं। सो neck pain एक खुद में ही एक सिम्टम्स होता है। जो सर्वाइकलजिया की कंडीशन होती है उसमें मुख्य रूप से सीवियर neck pain देखने को मिलता है। मोर देन टू मंथ्स यानी कि दो महीने से ज़्यादा लगातार जो नेक होती है, जो गर्दन होती है, उसमें पेन देखने को मिलता है। इसके अलावा सिर को घुमाने में परेशानी, अगर कोई व्यक्ति सर्वाइकल जिया की कंडीशन में सिर को मोड़ता है या फिर उसको मूवमेंट करता है तो उस कंडीशन में उसके गर्दन में दर्द महसूस होगा। इसके अलावा हेडेक यानी कि सिर दर्द होना, गर्दन में बर्निंग सेंसेशन यानी कि जलन फील होना, स्टिफनेस यानी कि गर्दन का अकड़ जाना, उसमें अकड़ापन हो जाना, नंबनेस यानी कि सुन्नापन हो जाना, सुई चुभने जैसा महसूस होना, कंधों तथा ऊपरी जो भाग होते हैं उनमें सूजन का आ जाना, आप इमेज में भी देख सकते हो। इसके अलावा रेस्टलेसनेस, इरिटेशन और भूख नहीं लगना यानी कि एनोरेक्सिया जैसे जो लक्षण होते हैं, जो सिम्टम्स होते हैं, वो सर्वाइकल जिया की कंडीशन में देखने को मिल सकते हैं। आगे हम इसके ट्रीटमेंट के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे अपन डिस्कस करते हैं ट्रीटमेंट ऑफ the cervicalgia यानी कि सर्वाइकल जिया की कंडीशन में डॉक्टर द्वारा कौन कौन सी ऐसी मेडिसिन होती है जो प्रिस्क्राइब की जाती है। सो, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब लोगों को बता दूं कि मेरे द्वारा जितनी भी टैबलेट या फिर इंजेक्शन की जो जानकारी प्रोवाइड की जाएगी वो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ से है। आप किसी भी टैबलेट या फिर इंजेक्शन का उपयोग खुद की मर्जी से ना करें, नहीं तो आगे चलकर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले जो हमारी टैबलेट है उसका हम नाम देखेंगे, उसका कंपोजिशन यानी कि उसमें क्या पाया जाता है और उसके डोज के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारी टैबलेट है उसका नाम होता है आइबुप्रोफेन टैबलेट। आप इमेज में देख सकते हो आइबुप्रोफेन या फिर ब्रूफेन के नाम से मेडिकल स्टोर पर और हॉस्पिटल में आपको आसानी से मिल जाएगी। बात करें इसके कंपोजिशन के बारे में तो इसमें आइबुप्रोफेन ही चार सौ एम जी जो कंटेंट होता है वो प्रेजेंट रहता है। यह टैबलेट एनएसआइड कैटेगरी की है यानी कि non steroid anti inflammatory drug जो होती है उस कैटेगरी की है, जो कि मुख्य रूप से पेन को कम करने के लिए डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। बात करें इस टैबलेट के डोज के बारे में तो जो अडल्ट होते हैं जिनकी एक अठारह प्लस एज होती है तो उनको चार सौ एम जी की जो टैबलेट होती है वो ओ डी या फिर बी डी यानी कि दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार लेने की सलाह दी जाती है। और जो चिल्ड्रन होते हैं जिनकी उम्र बारह साल से कम होती है उन बच्चों को तीस एम जी की जो टैबलेट होती है वो ओ डी में देते हैं यानी कि दिन में दो बार या फिर दिन में एक बार बी डी में भी ले सकते हैं। नेक्स्ट हमारी जो टैबलेट होती है उसका नाम होता है डाइक्लोविन प्लस टैबलेट। आप इमेज में देख सकते हो डाइक्लोविन प्लस टैबलेट ये मेडिकल स्टोर पर और हॉस्पिटल में आपको आसानी से मिल जाएगी। डाइक्लोविन प्लस इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है। बात करें इसके कंटेंट के बारे में तो इसमें दो कंटेंट प्रेजेंट होता है, एक होता है डाइक्लोफेनिक और एक होता है पैरासीटामोल। इन दोनों ही का कंटेंट जो डाइक्लोविन प्लस टैबलेट होती है उसमें मिल जाता है। बात करें इसके डोज के बारे में तो इसका डोज अडल्ट में चार सौ एम जी की जो टैबलेट होती है उसको ओ डी में यानी कि दिन में एक बार या फिर बी डी में यानी कि दिन में दो बार लेने की सलाह दी जा सकती है। यह भी टैबलेट पेन को कम करने के लिए दी जाती है। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अगली जो हमारी मोस्ट पॉपुलर टैबलेट है जो कि अमूमन डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है उसका नाम होता है नेप्रोहिल टैबलेट। आप इमेज में देख सकते हो कुछ इस प्रकार की ये टैबलेट होती है। नेप्रोहिल इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है जो कि मेडिकल स्टोर पर और हॉस्पिटल में आपको आसानी से मिल जाएगी। बात करें इसके कंपोजिशन के बारे में तो इसमें नेप्रोक्सिन पाँच सौ एम जी का जो कंटेंट होता है वो प्रेजेंट रहता है। बात करें इसके यूजेस के बारे में तो इसका उपयोग मेनली पेन को कम करने के लिए दिया जाता है और जो neck pain होता है यानी कि सर्वाइकल जिया की जो कंडीशन होती है इनमें डॉक्टर द्वारा अमूमन इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है।
बात करें इसके डोज के बारे में तो ये पाँच सौ एम जी की टैबलेट होती है और जो अडल्ट होते हैं उनमें ओ डी में या फिर बी डी में यानी कि दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार लेने की सलाह दी जाती है। नेक्स्ट हमारी जो टैबलेट होती है जिसका उपयोग सर्वाइकल्जिया की कंडीशन में किया जाता है उसका नाम होता है मेलिडेंस टैबलेट। आप इमेज में देख सकते हो छह सौ पचास एम जी की ये टैबलेट होती है। मेलिडेंस इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है जो कि आपको हॉस्पिटल और मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। बात करें इसके कंपोजिशन के बारे में तो इसमें एसिटामिनोफेन जो कंटेंट होता है वो प्रेजेंट होता है। इसका डोज के बारे में डिस्कस करेंगे तो अडल्ट में छह सौ पचास एम जी की जो टैबलेट होती है उसको ओ डी में या फिर बी डी में यानी कि दिन में दो बार या फिर दिन में एक बार लेने की डॉक, सलाह डॉक्टर द्वारा दी जाती है। नेक्स्ट वीडियो में हम एक इंजेक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर इन सभी टैबलेट लेने के बाद भी अगर व्यक्ति में कोई फ़र्क देखने को नहीं मिलता है तो उस कंडीशन में डॉक्टर द्वारा एक इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है जिसका नाम होता है डेक्सोना इंजेक्शन। आप इमेज में देख सकते हो डेक्सोना इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है। और कंटेंट के बारे में देखें तो डेक्सामेथासोन हाइड्रोक्लोराइड इसमें कंटेंट प्रेजेंट रहता है। बात करें इसके डोज के बारे में तो अडल्ट में to M L B D में या फिर ओ डी में यानी कि दिन में दो बार या फिर दिन में एक बार लेने की सलाह दी जाती है। इस इंजेक्शन का उपयोग पेन को कम करने के लिए, स्टिफनेस को कम करने के लिए, जो गर्दन में अकड़न हुई है उसको कम करने के लिए और जो सूजन आई है यानी कि स्वेलिंग होती है उसको कम करने के लिए डॉक्टर द्वारा इस इंजेक्शन को प्रिस्क्राइब किया जाता है। सो गाइज, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और जितनी भी मैंने सर्वाइकल्जिया की कंडीशन में उसके इंट्रोडक्शन से लेकर उसके ट्रीटमेंट के बारे में बताया है वो आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं किसी न्यू और एजुकेशन वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।